कई बंदगोभी की फसलें पौध लगाकर उगाई जाती हैं। वृद्धि के शुरुआती चरणों में ये नाजुक पौधे प्रकाश, पानी और पोषक तत्वों के लिए होड़ में अक्षम सिद्ध होते हैं। एक अच्छी फसल उगाने के लिए खरपतवार का आरंभिक नियंत्रण जरूरी होता है। यदि शाकनाशी का प्रयोग कर रहे हों तो रोपण से पहले और बाद में शाकनाशी प्रयुक्त करने के निर्देशों का पालन करने के लिए सचेत रहें। बंदगोभी सहित ब्रेसिका परिवार के सभी पौधों की पत्तियां बहुत चिकनी होती हैं। आप देख सकते हैं कि ये बारिश की बूंदें पत्ती के ढलान से नीचे उतर रही हैं और यहाँ इस बिंदु पर बड़ी मात्रा में एकत्र हो रही हैं। ऑपरेटर को सुनिश्चित करना होता है कि न केवल वहां कीटनाशक स्प्रे का डिपॉजिट हो जहां पौधों की सेहत को सबसे अधिक कीट आक्रमण का जोखिम है, बल्कि साथ ही कीटनाशक बंदगोभी की चिकनी पत्तियों की सतह पर भी बना रहे। कीटों या बीमारियों का ठिकाना पत्तियों की दोनों तरफ ऊपर और नीचे हो सकता है। ये विकसित होते हुए केंद्र में भी हो सकता है, जो इसका अहम भाग है जिसे काटा या उपयोग में लाया जाता है। ये निर्देश महीन स्प्रे की सलाह देता है क्योंकि छोटी बूंदें मोमी पत्तियों पर ज्यादा अच्छी तरह से बनी रहती हैं। खोखली शंकुकार और शंकुकार नोजल और उच्च स्प्रेयर दबाव इन महीन स्प्रे का उत्पादन करती हैं और उन्हें ऐसे पैटर्न में फेंकती हैं कि प्रत्येक पत्ती की सतह एक समान रूप से उपचारित हो। बंदगोभी के विकास के क्रमिक चरणों में पानी की मात्रा परिवर्तित करने की आवश्यकता हो सकती है। ढालदार पत्ती पर स्प्रे की बूंदों के लुढ़क कर नीचे जाने और अक्ष पर बने रहने के सिलसिले को सुनिश्चित करने के लिए कभी-कभी उच्च पानी की दर का प्रयोग करना चाहिए। बंदगोभी की फसल उगाते समय बेहतर परिणाम के लिए सही नोजल का प्रकार, पानी की मात्रा, बूंद का आकार और स्प्रेयर दबाव हेतु अपने कीटनाशक निर्देश की सलाहों का पालन करें। उचित पीपीई पहनने के लिए भी अपने कीटनाशक निर्देश की सलाह का पालन करें। अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट पर जाएं। वहां आप कीटनाशक और पीपीई के उपयोग पर ज्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।